Basiccoirse9, जैसा कि पीडीएफ जो हम शिक्षक साथियों को प्राप्त हुई है उसमें 31 मार्च 2021 तक 25 प्रशिक्षण को पूर्ण करना है। उनमें से हम लोग 8 प्रशिक्षण ऑलरेडी 31 जनवरी 2021 तक कर चुके हैं और हम लोग ये प्रशिक्षण जिसमें कि दिनांक दिया गया है 1 फरवरी से लेकर के 7 फरवरी तक के बीच में हमें बेसिक कोर्स नंबर छः नाइन नंबर करना है। तो kakshaomeprintbhravatavaran कैसे बनाएं, तो ये प्रशिक्षण का नाम है और इसकी जो मुख्य प्रश्नोत्तरी है भाग 6, उसका वीडियो हम लोग इस भाग 6 में जो भी प्रश्नोत्तरी के 10 प्रश्न पूछे गए हैं उनके क्या उत्तर हो सकते हैं, उन सभी प्रश्नों के उत्तरों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। इसलिए वीडियो में आप अंत तक जरूर बने रहें। और इससे पहले भी हम एक वीडियो बना चुके हैं जिसमें भाग 1 से लेकर के 5 तक में जो भी प्रश्नोत्तर प्रयोग किए गए हैं उस वीडियो में शामिल किए गए हैं, इसलिए आप उस वीडियो को ज़रूर देखें। उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके आप पूरी playlist देख सकते हैं और उसमें आप इस वीडियो को भी देख सकते हैं। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। और यदि आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो उनके लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से जाकर के उसे ज्वाइन जरूर कर लें। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को। हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप देख रहे हैं DailyGrow यूट्यूब चैनल। kakshaomeprintbhravatavaran कैसे बनाएं, आकलन। तो इस आकलन परीक्षा में 10 प्रश्नों को शामिल किया गया है। तो हम एक एक करके इसमें जो भी 10 प्रश्नों को शामिल किया गया उन सभी प्रश्नों को देखने वाले हैं, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो शुरू करते हैं इस वीडियो को, देखते हैं पहला प्रश्न। भाषा की कक्षा में प्रिंट भरा माहौल बनाने के दो मुख्य उद्देश्य क्या हो सकते हैं? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। 4 विकल्प यहाँ पर दिए गए हैं। पहला विकल्प है बच्चे लिखित शब्दों को अपने विचार साझा करने के लिए प्रयोग करें, बच्चे प्रिंट के साथ सहज और अर्थपूर्ण संबंध बनाएं, कक्षा को आकर्षक बनाना। चौथा विकल्प है बच्चों को कक्षा में सीखने के लिए प्रोत्साहित करना। तो यहाँ पर ये 4 विकल्पों में से कौन-कौन से विकल्प सही हो सकते हैं? तो मुझे लगता है जहाँ तक जो विकल्प इसमें सही हो सकते हैं पहले और दूसरे, उनको क्लिक करके आगे बढ़ेंगे। जारी रखे पे फिर से क्लिक करेंगे, दूसरा प्रश्न मेरे सामने आ जाता है। अक्सर माना जाता है कि बच्चों को पाठ्य पुस्तक पढ़ने के मौके, अक्षर ज्ञान आदि स्कूल में ही मिलते हैं, तो क्या बच्चे पढ़ने लिखने के बारे में स्कूल आने से पहले कुछ नहीं जानते? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। पहला विकल्प है नहीं, बच्चे अपने आसपास मौजूद प्रिंट से पढ़ने लिखने के बारे में कुछ अवधारणाएं सीख लेते हैं। और दूसरा है हाँ, बच्चे घर में बोलना सुनना तो सीख पाते हैं पर लिखना पढ़ना नहीं। और तीसरा विकल्प है नहीं, बच्चे अपने आसपास मौजूद कुछ शब्दों, चिन्हों आदि को तो पहचान पाते हैं जो पढ़ने लिखने की शुरुआती व्यवहार हैं। तो इसमें हम पहला विकल्प और दूसरा, तीसरा विकल्प इन्हें क्लिक करेंगे और सबमिट करेंगे। जैसे ही सबमिट करेंगे तो वैसे ही आप पाएंगे ये हमारा सही हो जाता है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे और एक और प्रश्न आ जाता है तीसरा। बंटी 5 साल का है, वो ट्रेन में जाते हुए स्टेशनों के नाम पढ़ने में बहुत दिलचस्पी लेता है।
वह आसपास की दुकानों के नाम, उनके पास लगे विज्ञापनों को पढ़ने में भी अपने बड़ों की मदद लेता है। आपके अनुसार इसके का क्या कारण हो सकते हैं? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। पहला विकल्प है, बच्चे अपने परिवेश में मौजूद प्रिंट को पढ़ने में दिलचस्पी लेते हैं क्योंकि उस प्रिंट का अर्थ बच्चों के लिए मायने रखता है। दूसरा, यह प्रिंट पढ़ने में आसान होते हैं क्योंकि इनमें ज़्यादा जटिल शब्द नहीं होते हैं। और तीसरा विकल्प है, बच्चे इन्हें संदर्भ के साथ संबंधित कर सक के पढ़ सकते हैं। तो यहाँ पर पहला विकल्प और तीसरा विकल्प को टिक करते, सबमिट करते, जारी रखे पर क्लिक करेंगे। एक और प्रश्न मेरे सामने यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा। चौथा प्रश्न है, परमीत जी की कक्षा प्राथमिक कक्षा में पंजाबी पढ़ाई जाती है जबकि बहुत से बच्चों के घरों में हिंदी बोली जाती है। कक्षा में प्रिंट कौन सी भाषा में लगाना सही रहेगा? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। पंजाबी, क्योंकि हिंदी तो बच्चों को आती ही है तो उन्हें पंजाबी का अनुभव देने की अधिक ज़रूरत है। दूसरा विकल्प है हिंदी, क्योंकि बच्चे हिंदी भाषा के शब्दों को बेहतर संबंध बना पाएंगे और कक्षा में अपनेपन की भावना अनुभव करेंगे। और तीसरा विकल्प है दोनों, क्योंकि बच्चे वो भाषा जो उन्हें आती है और स्कूल की भाषा के बीच संबंध बनाकर लिखित भाषा को समझ पाएंगे। तो यहाँ पर तीन विकल्पों को हमने पढ़ा, इसमें से जो विकल्प सही है मुझे लगता है कि इसके तीसरा विकल्प सही होना चाहिए। तो इसको क्लिक करते सबमिट करके देखते विकल्प सही उत्तर होता है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे, एक और प्रश्न आ जाता है, शुरुआती कक्षाओं में प्रिंट भरावातावरण बनाने के लिए लेबलों का इस्तेमाल करने का सबसे मुख्य फायदा क्या होगा? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। यहाँ पर तीन विकल्प दिए गए हैं। पहला है, बच्चे लेबलों की मदद से वस्तुओं के नामों के हिज्जे याद कर पाएंगे। दूसरे, बच्चे मौखिक भाषा, लिखित भाषा और वस्तु के संबंध के बीच बना हुआ है। या दूसरा विकल्प सही है, इसे क्लिक करते हैं, जारी रखे पर क्लिक करेंगे। एक और प्रश्न आ जाता है छः नंबर, शर्मा जी बच्चों की पाठ्यपुस्तक में आए महत्वपूर्ण शब्द कक्षा में बनी शब्द दीवार पर लगाती हैं, आपके अनुसार इससे क्या होगा? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। बच्चे इन शब्दों को बार-बार देखकर इनके हिज्जे पहचान लेंगे। बच्चे लिखते समय इन शब्दों की मदद ले सकते हैं। बच्चे कभी भी इन शब्दों को बिना देखे नहीं लिख पाएंगे। तो यहाँ पर जो तीन विकल्प है, तीन में से मुझे लगता है पहला और दूसरा विकल्प यहाँ पर सुटेबल होंगे। तो पहले और दूसरे विकल्प पर हम टिक करेंगे और इसे अब हम सबमिट कर देंगे। सबमिट करेंगे तो विकल्प सही होता है। जारी रखें पर क्लिक करेंगे। सातवां प्रश्न मेरे सामने आ जाता है, कक्षा के लिए प्रिंट तैयार प्रिंट सामग्री तैयार करते समय निम्न में से किन बातों का ध्यान रखना सही रहेगा? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। प्रिंट सामग्री बच्चों की पहुंच से दूर लगाई जाए ताकि बच्चे उसे खराब ना कर दें। दूसरा है, प्रिंट सामग्री स्पष्ट और साफ शब्दों में लगाई जाए ताकि बच्चे उसे ध्यान से पढ़ सकें। प्रिंट सामग्री बच्चों की पाठ्य पुस्तक से जुड़ी हो। तो यहाँ पर मुझे लगता है कि दूसरा विकल्प इसका सबसे सुटेबल विकल्प होगा। तो दूसरे पर क्लिक करके सबमिट करेंगे।
विकल्प सही होता है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे, एक और प्रश्न आ जाता है आठवां। आशा जी मानती हैं कि कविता के कोने में बच्चों की लिखी कविता नहीं लगानी चाहिए, क्या उनका कहना सही है? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। हाँ, बच्चे कई शब्द गलत लिखते हैं और गलत शब्दों को देखकर बच्चे उन्हें ही याद कर लेंगे। दूसरा है, हाँ अध्यापिका को केवल बड़ों की लिखी कविताएं ही लगानी चाहिए। तीसरा है, नहीं बच्चे एक दूसरे की कविताओं को पढ़ने में दिलचस्पी लेंगे, नहीं बच्चे अपनी सीखी कविताएं पढ़ना पसंद करते हैं। तो यहाँ तीसरा विकल्प सही है, इसे सबमिट करते हैं, सही होता है। जारी रखे पर क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे वैसे मेरे सामने एक नौ नंबर का प्रश्न आ जाएगा। निम्न में से कौन सी एक प्रिंट सामग्री शुरुआती कक्षाओं के लिए सबसे अधिक उपयोगी रहेगी? आप एक ही विकल्प चुन सकते हैं। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं। पहला है देश में अलग-अलग राज्यों के नाम, नैतिक संदेश, बच्चों के नाम। तो मुझे लगता है यहाँ पर तीसरा विकल्प सबसे सुटेबल विकल्प होगा, यानी कि बच्चों के नाम। तो इस पर क्लिक करेंगे और इसे हम सबमिट करेंगे। जैसे ही सबमिट करेंगे वैसे ही आप देख पाएंगे कि यहाँ से विकल्प सही होता है। एक अंतिम प्रश्न आ जाता है मेरे पास, कक्षा में पढ़ने का कोना बनाने से क्या होगा? आप एक से अधिक विकल्प चुन सकते हैं। बच्चों को स्कूल के पुस्तकालय में नहीं जाना पड़ेगा। दूसरा है, बच्चे अपनी मर्जी से खाली समय में कहानी की किताबें पढ़ पाएंगे। अध्यापिका बच्चों की उनकी मनपसंद किताबें पढ़कर सुना पाएंगी। तो यहाँ पर जो विकल्प सही होने चाहिए वो विकल्प नंबर दो और विकल्प नंबर तीन को हम टिक करते हैं और देखते हैं यहाँ से ये सही होते हैं या नहीं। तो विकल्प दो और विकल्प तीन को सबमिट करते हैं। जैसे ही सबमिट करेंगे वैसे ही आप पाएंगे कि यहाँ से हमारा ये भी सही हो जाता है। इस प्रकार से हमारे कंप्लीट हुआ। धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो अपने शिक्षक साथियों में से शेयर जरूर करें। Thank you.